हेलो गाइस, बेटा अब अपन लोग बेटर लेवल ऑफ क्वेश्चंस पे आ रहे हैं। कंसेप्ट वही है जो हमने पिछले सेशन में किया था, तो नथिंग रियली डिफिकल्ट, आपको इजीली जम जाएगा। देखो पहले एक क्वेश्चन करने के पहले मैं आपको सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूँ, ठीक है। क्या sir? Subtract 4 from sum of 8 and 3, ऐसा कुछ दे दिया मैंने। मतलब क्या करना है आपको? आपको 4 सब्ट्रैक्ट करना है, सॉरी 4 सब्ट्रैक्ट करना है किसमें से बेटा? 8 और 3 के सम में से। तो आप बेसिकली पहले क्या करोगे, आप 8 प्लस 3 की वैल्यू निकाल लोगे, वो 11 आ जाएगा। फिर ये जो आंसर 11 आया है बेटा, इसमें से हम 4 को सब्ट्रैक्ट कर लेंगे, मतलब 11 माइनस 4 इक्वल टू 7, ठीक है। या अगर आप इतने स्मार्ट हो कि एक ही लाइन में कर सकते हो तो आप क्या करोगे, आप पहले देखोगे इसका सम निकाल लूंगा मैं और उसमें से मैं 4 को सब्ट्रैक्ट कर लूंगा, तो ये एक ही स्टेप में आ जाएगा आपको। क्या देखो ये दो स्टेप में आया, यहाँ पे एक ही स्टेप में आ गया, 8 plus 3 11 minus 4 is equal to 7, ये एक ही स्टेप में आ जाएगा। तो बेटा वही चीज़ आप अपन लोग यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक है। क्या करने वाले हैं अपन, सब्ट्रैक्ट करने वाले हैं ये फ्रॉम सम ऑफ ये एंड ये, ठीक है। तो गाइस मैं जानता हूँ आप लोग स्मार्ट इनफ हो और अपनी मैच्योरिटी बढ़ चुकी है चैप्टर के इसमें अभी तक है एडिशन सब्ट्रैक्शन की। तो अपन क्या करने वाले हैं, अपने को ये सब्ट्रैक्ट करना है फ्रॉम सम ऑफ ये एंड ये, मतलब हमें पहले eight A minus two B plus three plus minus four A minus eight B करना है, सॉरी ये हमें सम निकालना है बच्चा लोग पहले इसका इतना, और फिर ये जो पूरा का पूरा है देखो इसलिए इसका नया ब्रैकेट डाला, ये पूरा का पूरा एक नई चीज हो गई। इसमें से मुझे ये three A minus eight A B minus two B plus twelve को सब्ट्रैक्ट करना है। समझा जी क्या हुआ है? देखो क्या किया मैंने बेटा, इसका और इसका सम निकाल लूंगा मैं, फिर ये जो नया मेरा एक्सप्रेशन बनेगा उसमें से मैं इसको सब्ट्रैक्ट कर लूंगा। तो देखो मैंने अपना एक स्टेप भी बचा लिया, कैलकुलेशन कंपेरेटिवली मैं कम करूंगा वैसा है। अब देखो अब मैं ब्रैकेट ओपन कर रहा हूँ, ठीक है। तो पहले मैंने ये अंदर वाले ब्रैकेट खोला, ठीक है, हो गया eight A minus two B plus three, देखो ये प्लस था तो सबकी सब साइन है सेम रहने वाली ब्रैकेट की, तो मतलब minus four A minus eight B, ठीक है। अब देखो यहाँ का ब्रैकेट खोल लिया अब मैंने, तो कितना हो गया माइनस ऑफ, अब देखो सब साइन है अपोजिट हो रही है, ठीक है ना, three A plus eight A B plus two B minus twelve, ठीक है। अब मैंने वापस से ये जो एक आखिरी ब्रैकेट बचा है मेरा वो खोल लिया मैंने, तो हो गया eight A minus two B plus three minus four A minus eight B minus three A plus eight A B plus two B minus twelve.
अब देखो बेटा अपनी मेच्योरिटी लेवल क्योंकि बढ़ चुकी है, तो अब मैं डायरेक्टली आंसर लिखना शुरू करूंगा, यानी क्या eight a minus four a minus three a, तो eight a minus four a हो गया sir four a, four a minus three हो गया सर कितना, सिर्फ और सिर्फ ए हो गया मेरा, वन ए बोलो या ए बोलो, ठीक है। फिर अभी देखिए minus two b plus two b, sorry minus two b minus eight b plus two b, देखो ये माइनस टू बी और प्लस टू बी तो जीरो हो जाएगा, तो उसको हटा दिया मैंने, तो बचा कितना सिर्फ मेरा माइनस एट बी। फिर नेक्स्ट देखिए प्लस थ्री माइनस ट्वेल्व, तो थ्री माइनस ट्वेल्व क्या हो गया मेरा माइनस नाइन हो गया, और एक आखिरी चीज बच्चे कितनी बेटा plus eight a b, plus eight a b भी मैंने लिख दिया, ये हो गया आंसर। तो देखो यहाँ पे जब अपन पहले पेयर ग्रुपिंग कर रहे थे ना अपने लाइक टर्म्स की, अब वो करना मैंने बंद कर दिया। मैंने आपको पिछले सेशन में ही कहा था धीरे धीरे मेच्योरिटी जब बढ़ेगी तो अपन करेंगे। अब रजनीकांत बनना अपने शुरू कर दिया। तो देखिए ये eight a minus four a minus three a को मिला के मैंने ए लिख दिया है, minus two b minus eight b plus two b को मिला के मेरा माइनस एट बी हो रहा था तो मैंने वो लिख दिया है। फिर प्लस थ्री माइनस ट्वेल्व का वैल्यू माइनस नाइन के बराबर होता है वो लिख दिया है मैंने, और एक और आखिरी चीज़ क्या थी प्लस ये एट ए बी बचा था तो वो भी मैंने लिख दिया, उसका कोई लाइक टर्म था ही नहीं, समझा पक्का। तो बेटा इसको करो पॉज, इस क्वेश्चन को कर लो, खुद से सॉल्व करना है बच्चा लोग प्लीज। चलिए ग्रेट, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं बेटा, एग्जैक्टली वही पैटर्न का है, बस मैंने एक्स वाई जेड जैसे यूज किया। क्वेश्चन आप लोग खुद से सॉल्व करोगे पहले, क्या है subtract three x minus four y minus seven z from the sum of x minus three y plus two z and minus four x plus nine y minus eleven z, ठीक है। तो गाइस ये क्वेश्चन को करोगे पॉज और खुद से सॉल्व करना है भाई लोग। चलिए हम देखते हैं सोल्यूशन क्या हो जाएगा, इसका और इसके सम में से इसको सब्ट्रैक्ट करना है, तो पहले इन दोनों का सम निकालता हूँ, यानी x minus three y plus two z plus minus four x plus nine y minus eleven z, ये पूरे में से सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ किसको मैं, three x minus four y minus seven z को, ठीक है। अब ब्रैकेट खोलना शुरू किया मैंने, तो ये देखिए x minus three y plus two z minus four x plus nine y minus eleven z minus ये वाला खोला माइनस और three x plus four y plus seven z. बेटा पूरा का पूरा खेल साइन का ही है, प्लीज साइन ढंग से डालना, ठीक है। अब मैंने ये वाला ब्रैकेट भी खोला तो x minus three y plus two z minus four x plus nine y minus eleven z minus three x plus four y plus seven z, ठीक है। अब देखो ये x minus four x minus three x, मेरा कहता है x minus four x हुआ minus three x minus three x minus three x हो गया minus six x, minus six x, ठीक है। फिर हो गया minus three y plus nine y plus four y, तो ये हो रहा है कितना, minus three y plus nine y हो गया प्लस सिक्स वाई, और plus six y plus four y हो गया plus ten y, plus ten y, और आखिरी क्या है बेटा, plus two z minus eleven z plus seven z, two minus eleven हो गया minus nine, minus nine plus seven हो गया minus two, minus two Z हो गया आंसर। ये मेरा फाइनल आंसर आ गया, ठीक है। तो गाइस गलती से कोई भी आपकी छोटी मोटी मिस्टेक थी तो पॉज करके उसको ठीक कर लीजिए बच्चा लोग। और देखिए यहाँ पे ठीक करना मतलब वहाँ पे कच्चा कट्टी नहीं, पूरा काट के वापस से पूरा सॉल्व करना होता है बेटा। ग्रेट, नेक्स्ट क्वेश्चन अब subtract the sum of this and this from this. अब देखो थोड़ा सिचुएशन चेंज हो गया, ठीक है। अब देखिए आपको कुछ और क्वेश्चन देता हूँ, subtract the sum of eight and three from twenty, मतलब अब क्या करना है हमें, इसके सम को इसमें से सब्ट्रैक्ट करना है, मतलब इसका सम निकालूँगा जो भी आएगा, अब इसमें से मैं सब्ट्रैक्ट करूँगा मतलब ट्वेंटी माइनस इलेवन जैसा हो जाएगा, या फिर अगर एक ही शॉर्ट में देखना है मुझे तो इन दोनों का सम सब्ट्रैक्ट हो रहा है इसमें से, तो ट्वेंटी माइनस ये। समझा चीज क्या हुआ है? देखिए बेटर क्वेश्चन पे अपन लोग, ठीक है, इंग्लिश में डिफरेंस देख लीजिएगा बेटा, ये वाले क्वेश्चन में और जो पिछले अपन ने किए थे। तो देखिए subtract the sum of two x minus x square plus five and ये, मतलब इन दोनों का सम निकालना है और सब्ट्रैक्ट करना है फाइव में से। देखिए पहले इनका सम क्या होगा, two x minus x square plus five plus of minus four x minus three plus seven x square. इसके सम को सब्ट्रैक्ट करना है फाइव में से, तो फाइव माइनस ये, समझा। अब देखिए फाइव माइनस, पहले अंदर के ब्रैकेट खोला मैंने, two x minus x square plus five minus four x minus three plus seven x square. अब ब्रैकेट के बाहर माइनस था तो मैंने ब्रैकेट अब खोल रहा हूँ, सबकी साइन अपोजिट होगी, प्लीज साइन का ध्यान रखना है। तो five minus two x plus x square minus five plus four x plus three minus seven x square. अब क्या आपने लाइक टर्म्स, तो देखिए फाइव माइनस फाइव तो कट गया सर, और कोई था क्या प्लस थ्री बचा था, तो देखिए थ्री वाला लिख दिया मैंने, minus two x plus four x यानी प्लस टू एक्स हो गया बच्चा लोग, और एक है x square minus seven x square तो माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर हो गया, खत्म। समझा ये? यानी इन दोनों का सम को सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ फाइव में से, सिंपल डिम्पल। चलिए पॉज कीजिए बच्चा लोग और सॉल्व कर लीजिए इसको भी। Moving on towards the next question, subtract the sum of this and this from sum of this and this. मतलब अब क्या करना है, इन दोनों के सम को सब्ट्रैक्ट करना है इन दोनों के सम से। बट अब I hope आपकी मैच्योरिटी लेवल बढ़ चुकी है थोड़ी बहुत, आप एक बार इसको पॉज से खुद से ट्राई करो, मजा आएगा बच्चा लोग इसमें।
चलिए अब देखते हैं, अपने को इन दोनों का सम, इन दोनों के सम में से सब्ट्रैक्ट करना है। तो ये पहले इन दोनों का सम क्या होगा अपना, nine L plus two M minus three N square plus minus three L plus M plus four N square. इन दोनों के सम में से three L minus four M minus seven N square plus two L plus three M minus four N square. कई बार ऐसा होगा जब बेटा एक लाइन में नहीं आएगा तो नीचे लाइन में लिख देना, ठीक है। अब देखिए पहले ये अंदर का ब्रैकेट खोल रहा हूँ बच्चा लोग मैं, ओके जगह nine L plus two M minus three N square minus three L plus M plus four N square minus of, अभी यहाँ के अंदर के ब्रैकेट्स खोल रहा हूँ बेटा मैं, three L minus four M minus seven N square plus two L plus three M minus four N square, ठीक है। अब बेटा देखो कई बच्चे लोग ना यहाँ पे अंदर का पहले सॉल्व कर लेते हैं, मैं नहीं करता हूँ यार, मैं बोलता हूँ पहले पूरा खोल दो फिर अपन लाइक टर्म देख ले। यानी कई बच्चे क्या कहेंगे nine L minus three L six L लिखना शुरू कर देंगे, मैं आखिरी में करता हूँ, सबका अपना अपना होता है बेटा, मैं आखिरी में करता हूँ। अब देखो ब्रैकेट आखिरी वाले खोला, nine L plus two M minus three N square minus three L plus M plus four N square. अब देखो अब हर एक की साइन अपोजिट करना है, प्लीज ध्यान रखना, minus three L plus four M plus seven N square minus two L, ये बेटा प्लस था, देखो थोड़ा क्लियरली लिखना, और भी प्लस थ्री एम था बच्चा लोग, ठीक है ना। देखो हैंडराइटिंग गंदी हो मेरे जैसे तो प्लीज़ ध्यान रखना खुद के इसका, minus three M plus four N square, ठीक है। अब लाइक टर्म्स का खेल शुरू हुआ, plus nine L minus three L minus three L minus two L, nine minus three six minus three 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 minus two one, तो आंसर अच्छा एल, ठीक है। नेक्स्ट आता two M plus M plus four M minus three M, two M plus M हो गया बेटा कितना, three M, three M plus four M कितना हो गया सेवन एम माइनस थ्री एम कितना हो गया आपस से फोर एम हो चुका है मेरा, ठीक है। फिर बच्चा मैंने ये किया minus three N square plus four N square plus seven N square plus four N square, तो माइनस थ्री प्लस फोर हो गया वन, वन प्लस सेवन हो गया बेटा कितना एट, और एट प्लस फोर कितना हो गया ट्वेल्व, तो प्लस ट्वेल्व एन स्क्वायर, ये मेरा फाइनल आंसर आ गया। समझा गाइस? देखो बिल्कुल थोड़ी सी मेहनत बट थी बेटा। अब ये तीन तीन मार्क के लिए फ्री फंड के क्वेश्चंस अगर आ जाएंगे तो अपनों को फायदा है। तो ध्यान क्या रखना होता है, ब्रैकेट ध्यान से खोलना कि साइन कौन सा है, ठीक है। तो चलिए इसको करिए पॉज और कर लीजिए खुद से सॉल्व। ग्रेट, चलिए देखते हैं हमारे पास और क्वेश्चन है क्या। हाँ एक और क्वेश्चन है, वैसे ही सिमिलर पैटर्न का है, subtract the sum of this and this from sum of this and this, जैसा पिछला क्वेश्चन किया बच्चा लोग एग्जैक्टली वैसा ही है। तो अब आप लोगों को आना चाहिए बेटा, पॉज करो तो खुद से सॉल्व करो, छोटा भी है तो रादर।
चलिए देखते हैं आंसर। देखिए इन दोनों का सम निकालना है हमें, three x y minus two y plus five y plus two x y minus of eight x y minus four y plus minus three x y plus two y, ठीक है। अब मैंने अंदर के ब्रैकेट्स खोलना शुरू किया है, three x y minus two y plus five y plus two x y minus of eight x y minus four y minus three x y plus two y. अब ये जो एक और था ब्रैकेट वो खोलना शुरू किया है, ध्यान से बेटा साइन का, ठीक है ना। तो गया three x y minus two y plus five y plus two x y minus eight x y plus four y plus three x y minus two y, ठीक है। हाँ देखिए three x y plus two x y minus eight x y plus three x y, तो थ्री प्लस टू हो गया five, five plus minus eight हो गया, minus three minus three plus three हो गया जीरो, तो वो तो हट ही गया पूरा। तो ये पूरा मिला के मेरा जीरो पे लीड कर दिया मेरा, तो ठीक है। Minus two y plus five y हो गया three y, three y plus four y हो गया कितना बेटा सेवन वाई, माइनस टू वाई कितना हो गया फाइव वाई, तो आंसर कितना हो गया मेरा फाइव वाई। खत्म। समझा ये चीज़ें क्या हुई है? आ गया बेटा मेरा आंसर। देखो मेरे ना ऐसे ही रैंडमली क्वेश्चन दिमाग में आया, ठीक है। अगर ये आपको क्वेश्चन दिया हुआ रहता और फिर आगे ये भी लिखा होता कि is this a monomial, binomial, trinomial की क्या है, पॉलिनोमियल क्या है ये, तो बेटा ये क्या हो रहा है मेरा आखिरी में एक ही टर्म बच रहा है, तो ये है मोनोमियल। मतलब देखो इतने सारे टर्म्स को सॉल्व करने के बाद में मेरा फाइनल आंसर मोनोमियल जैसा बच रहा है। तो आपसे फाइनल आंसर क्या है नहीं पूछ रहा है, वो ये पूछ रहा है मोनोमियल है, बाइनोमियल है, ट्राइनोमियल है, तो आपको ये करेक्ट आंसर लाना ही पड़ेगा और फिर आपको मोनोमियल भी लिखना पड़ेगा। यहाँ पे है नहीं वो क्वेश्चन, मैंने ऐसे रैंडम भी बना लेता। चलिए अगर आप लोगों को अभी तक का समझ गया है और ये आपका आंसर तब भी सही नहीं आया तो पॉज करके ठीक कर लीजिए बच्चा लोग इसको प्लीज़। चलिए ग्रेट। अब बेटा अपन यहाँ पे अपना सेशन खत्म करते हैं। अब नेक्स्ट सेशन में जैसा अभी अपन ने एडिशन सब्ट्रैक्शन सीखा, अब नेक्स्ट सेशन में मल्टीप्लिकेशन सीखेंगे। मल्टीप्लिकेशन में और मजा आएगी, बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। तो प्लीज़ गाइस यहाँ तक एक अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, जो भी आपको होमवर्क दिया जाता है वो अच्छे से कर लीजिएगा, फिर हम मल्टीप्लिकेशन की तरफ बढ़ेंगे क्योंकि मल्टीप्लिकेशन में हमें एडिशन वगैरह की भी जरूरत पड़ने वाली है, ठीक है। चलिए बाय गाइस।